Chapter six, applications of derivatives, अवकलज के अनुप्रयोग। फर्स्ट टॉपिक एक्सरसाइज 6.1 के लिए, तो जो जो एक्सरसाइज आएगी उसके टॉपिक को हम क्लियर करेंगे। पहली एक्सरसाइज 6.1 पूरा एक टॉपिक पर डिपेंड है। टॉपिक है राशियों में परिवर्तन की दर, rate of change of quantities, rate of change of quantities. पूरे क्वेश्चन का एक सार बताऊं मैं तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन को डिफरेंशिएट करना है बस। जो भी क्वेश्चन दिया होगा फर्स्ट क्वेश्चन से देखेंगे, डिफरेंशिएट करना है। एग्जांपल बता देता हूं, अगर कोई भी राशि, बस यूनिट याद रखना है, जैसे हम एस लेते हैं तो डी बाई डी टी अगर किया है तो एस क्या होगा हमारा, सरफेस एरिया। सरफेस एरिया मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल, और रिस्पेक्ट किसको दिया है यहाँ पर, टाइम, टाइम मतलब समय। दूसरा हो सकता है कि अगर हम D S by D R कर दे तो सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो यहां पर रिस्पेक्ट किसको मिल रही है, त्रिज्या को। त्रिज्या की यूनिट क्या है, सेंटीमीटर। सेकंड, टाइम की यूनिट क्या है, सेकंड। इसकी यूनिट क्या है, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक नंबर ज्यादा मोस्टली इस पर भी डिपेंड करता है कि आप लिख क्या रहे हो। यहां पर सेंटीमीटर स्क्वायर, यहां पर क्या लिखा, सेकंड। तो जब आप टाइम के रिस्पेक्ट में सरफेस एरिया को डिफरेंशिएट कर रहे हो, सरफेस एरिया को रेडियस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हो, पृष्ठीय क्षेत्रफल को त्रिज्या के सापेक्ष और पृष्ठीय क्षेत्रफल को समय के सापेक्ष, तो यूनिट क्या बनेगी, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड। यहाँ क्या बनेगी, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर। आपको यूनिट देखकर चेक करना है कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। अगर ऐसी यूनिट दी हुई है तो कंफर्म वो डिफरेंशिएशन है, परिवर्तन किया हुआ है। अब परिवर्तन का मैं एग्जांपल बताता हूं। पानी में पत्थर मारो, हल्का छोटा सा कंकर, क्या होगा, समय के साथ वृत्त के वो त्रिज्या, वो परिधि में परिवर्तन होगा। ऐसा बड़ा बड़ा गोला बनते जाता है। बलून फुलाओ तो टाइम के साथ साथ फूलते जाएगा। ये होता है rate change in of quantity, राशियों में परिवर्तन की दर। परिवर्तन की दर कैसे हो रही है, समय के रिस्पेक्ट में। सबसे अच्छा एग्जांपल, पानी में पत्थर मारो, हल्का सा कंकर छोड़ो, पानी ऐसा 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 ऐसा, वो वृत्त की त्रिज्या में परिवर्तन।
हाँ, वाइब्रेशन के कारण बढ़ता जाता है वो। और एक बलून फुलाओ तब भी उसके उसमें आयतन में परिवर्तन होता है, हवा भराते जाती है, धीरे धीरे फूलते जाता है, आयतन में परिवर्तन, rate of change in volume, आयतन, हवा के आयतन में परिवर्तन की दर। अब वो दर हमको निकालना है, बस इतना याद रख लो कि एक बार क्या करना है, डिफरेंशिएशन। क्वेश्चन से बड़े अच्छे क्वेश्चन है, क्वेश्चन से इजी से समझ में आ जाएंगे, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट ये बता रहा हूं कि आपको याद कैसे रखना है कि अगर सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड दिया हुआ है तो वो किसी ना किसी को परिवर्तित करके दिया है, मतलब वो D S by D T, D V by D T, D A by D T की वैल्यू होगी। भुजा में परिवर्तन की दर दी है तो उसकी यूनिट देखकर पता लगाओगे कि ये दिया क्या है। पहला क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, पहले क्वेश्चन पर ध्यान देते तो ज्यादा अच्छे से क्लियर है। Six point one question number one, question बोल रहा है वृत्त के क्षेत्रफल के परिवर्तन की दर इसकी त्रिज्या आर के सापेक्ष ज्ञात कीजिए। Rate of change in area of circle with respect to radius, वृत्त की त्रिज्या, वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर। अच्छा, जैसे वृत्त का क्षेत्रफल आया आपको पता होना चाहिए, वृत्त का क्षेत्रफल area of circle pi R square लिख दिया मैंने। अब वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर निकालना है, फाइंड क्या करना है, इंग्लिश में देखो, rate of change of area of circle, मतलब वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर किसके सापेक्ष बोल रहा है, आर के सापेक्ष। तो आप इसको लिखोगे कैसे, आप इसको लिखोगे D A by D R, ऐसे लिखोगे जैसे मैंने यहां बताया, D S by D T. ये निकालना है हमको, गिवन क्या है, गिवन है, कब निकालना है, जब आर कितना आ रहा हो, तीन सेंटीमीटर। बस डिफरेंशिएशन अगर सीखा हो तो सब बन जाएगा। अब यहां पर लिख तो दिया है rate of change of area of circle, वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर, ये हो जाएगा D A by D R, D A by D R के सापेक्ष। तो एक बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक ही जगह पर हम क्या लिख देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा pi D by D R of R square. जैसे डिफरेंशिएशन करते हैं क्योंकि ऊपर भी आ रहे नीचे भी आ रहे, formula D by D X of X की power N equal N X की पावर एन माइनस वन, तो ये हो जाएगा हमारे पास पाई टू नीचे, आर में से एक कम हो जाएगा तो आर, ये क्या हो गया टू पाई आर. लेकिन कब निकालना है, D A by D R की वैल्यू कब निकालना है, जब आर इक्वल कितना दिया हो, तीन equal two into pi into R की जगह पर कितना लिख दोगे, सिक्स पाई आया, आंसर आया है। तुमको यूनिट लिखना है, मैंने यूनिट समझाई अभी, सिक्स पाई आया, सिक्स पाई यूनिट क्या आएगा, एरिया का जो एरिया जो क्षेत्रफल है उसकी यूनिट होती है सेंटीमीटर स्क्वायर और प्रति सेंटीमीटर। ये पूरा क्वेश्चन हुआ, इसमें नंबर मिलेंगे। इस टॉपिक में किसी को डाउट नहीं, पक्का? और सब में ऐसे ही करना है, एक बार क्वेश्चन को पढ़ के उसको पहचानना है। इसको लिखो फिर फोर सेंटीमीटर।
आर इक्वल चलेंगे।
सेकंड क्वेश्चन इसी का, वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर, area of rate, rate of change of area of circle, D A by D R equal D by D R of A.
पाई आर स्क्वायर, पाई को बाहर कर दिया, d bar d by d r of r square, d A by d r, तो d A by d r equal pi d by d r of r square two r. अच्छा कब निकालना है d A by d r, कब निकालना है? जब आर इक्वल कितना दिया है? फोर सेंटीमीटर। वैल्यू पुट कर दो, पाई टू इंटू फोर, ये जाएगा एट पाई। यूनिट इंपॉर्टेंट है, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर। इसमें कोई डाउट है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के दोनों कंप्लीट। सेकंड, ये इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन सेकंड, क्वेश्चन रीड करो। क्वेश्चन, क्वेश्चन है, एक घन का आयतन आठ सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड की दर से बढ़ रहा है, पृष्ठ का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है जबकि इसके किनारे की लंबाई बारह सेंटीमीटर है। अब जब बात हो रही है घन की, तो घन के बारे में सब कुछ पता करो। घन मतलब इंग्लिश में क्यूब, ये क्यूब होता है, ठीक, क्यूब। और क्यूब घन का आयतन, आयतन मतलब वॉल्यूम, ये होता है भुजा की घात तीन, भुजा की घात तीन मतलब ए क्यूब। दूसरा वो बोल रहा है कि क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर, तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब, ये होता है सिक्स ए स्क्वायर। अगर ए को आप साइड मान रहे हो तो, तो वो होगा सिक्स ए स्क्वायर। इसमें परिवर्तन की दर चाहिए और ये दिया हुआ है, क्या दिया है देखो, find rate of change in area of cube. कौन सा area? Surface area, surface area of cube. घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर, घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर हमको चाहिए, और दिया क्या है? घन के आयतन में परिवर्तन की दर, ठीक है। गिवन, गिवन है हमारे पास। अच्छा इसको हम अगर इसमें लिखे तो ये हो जाएगा हमारा D A by D T. अच्छा बोल किसके सापेक्ष रहा है? समय के सापेक्ष। सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटी सेकेंड दिया है, तो वो किसके लिए है? टी के लिए है। टी के लिए यूनिट क्या बनती है? सेकेंड। गिवन है घन के आयतन की दर से बढ़ रहा है, दर से बढ़ना मतलब परिवर्तन हो रहा है, तो घन के आयतन में परिवर्तन की दर, rate of change in volume of cube, इसको क्या लिखोगे आप? लिखोगे डीवी बाई डी टी। घन के आयतन में परिवर्तन की दर को आप डीवी बाई डी टी लिखोगे, और ये कितना दिया है? एट सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड। अच्छा पृष्ठ का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है जबकि इसके किनारे की लंबाई कितनी दी है? बारह सेंटीमीटर। किनारे की लंबाई कितनी? बारह सेंटीमीटर। ए बराबर दिया है बारह सेंटीमीटर, तब पृष्ठ किस दर से बढ़ रहा है ये हमको फाइंड करना है। तो जो दिया है ना पहले उससे सॉल्व करो। यहां पर हम लिखेंगे चूंकि घन का आयतन, घन का आयतन बराबर होता है A cube, volume of cube equal A cube, volume of cube equal A cube, volume of cube equal हो जाएगा ए क्यूब। अब ये हो गया dv by D T equal, dv by D T equal d by D T of A cube. V की जगह पर कितना रखेंगे, ए क्यूब। इससे क्या निकालना है, इससे निकालना है d A by D T. Check करते जाओ आगे और अच्छे से समझ में जाएगा। डीवी बाई डी टी कितना दिया हमारे पास, डीवी बाई डी टी दिया है एट इक्वल, इसका ए क्यूब का टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा, थ्री ए और d A by D T, d A by D T value निकाल लो d A by D T की, क्या आएगा, eight by three A. D A by D T की वैल्यू आई एट बाई थ्री ए। यहां तक कोई डाउट है क्या? अब, अब हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर, rate of change in surface area of cube, ये चाहिए हमको, rate of change in surface area of cube. तो वो हो जाएगा D A by D T, घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर D A by D T हमको चाहिए। और हमने D A by D T की वैल्यू इसलिए निकाली क्योंकि जब आप एक का डिफरेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में करोगे तो D A by D T बचना ही बचना है। Equal d by D T of ये हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, सिक्स, और D A by D by D T of A square का डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा, टू ए, और D A by D T, ये हो गया D A by D T, small A. Solve करें, D A by D T equal छह दूनी बारह A D A by D T. चाहिए क्या, पृष्ठीय क्षेत्रफल में परि-, परिवर्तन की दर किसके सापेक्ष, समय के सापेक्ष। हमने D A by D T की वैल्यू पहले ही निकाल ली है एट बाई थ्री ए, इसमें वैल्यू पुट कर दो। और कब निकालना है, मतलब D A by D T कब निकालना है, जब ए कितना दिया हो, ए कितना दिया हो, बारह सेंटीमीटर, ट्वेल्व इंटू ए, और D A by D T, D A by D T की वैल्यू एट बाई थ्री ए। अच्छा यहां पर देखो three d by D T of A cube क्या हो जाएगा, three A square, three A square, तो यहां पर भी क्या आएगा स्क्वायर, और यहां भी क्या आएगा, यहां पर स्क्वायर, एक ए से एक ए cancel, dv by D T equal d by D T of A cube, इसका डिफरेंशिएशन करने पर three A square D A by D T.
D A by D T कब, जब ए इक्वल कितना है बारह सेंटीमीटर, ट्वेल्व, तीन से कैंसिल कर दो इसको कितनी बार, चार बार, अभी लिखा रहने दो, फोर इंटू एट। अब यहाँ से ए से एक ए कैंसिल हुआ था, एक बचा भी है, और ए की वैल्यू कितनी है हमारे पास बारह सेंटीमीटर, इससे कैंसिल वन, इससे कैंसिल थ्री, तो D A by D T कब ए बराबर ट्वेल्व सेंटीमीटर पर कितना आया आठ बटे तीन। अच्छा आठ बटे तीन भी है और उसकी यूनिट लिखना पड़ेगा, ए की यूनिट क्या आएगी और टी की यूनिट क्या आएगी, ये हमारा आंसर। क्लियर क्वेश्चन, कोई डाउट?